सब्सक्राइब करें कामता साइबर टीवी को और लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स के लिए पेल आइकन को दबाना न भूलें हाँ फ्रेंट्स मैं राजेस कामता साइबर टीवी पे एक वाफिर से आपका स्वारत करता हूँ आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से टाइम जोन को कनभर्ट करते हैं दोस्तों हम लोग जानते हैं जो भी लॉग डीटेल सम लोगों को प्राप्त होता है वैसे company का जो company इंडिया में नहीं होके किसी दूसरे country में है अमेरिका में है या कहीं भी कोई दूसरे देश में है तो वहाँ से जब भी कोई log details में लेते हैं या प्राप्त होता है हम लोगों का तो उसका time zone हमेशा दूसरा होता है और हमारे इंडिया का time zone हमेशा अलब होता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा कि किस तरह से time zone को convert किया जाता है जैसे माल यह UTC में है तो इसको कैसे convert करके हम लोग IHT में convert करेंगे चुकि एक दो time zone होता है एक दो log होता है तो एक दो का तो मैंनोली आदमी निकाल सकता है लेकिन यदि बल्क में है हजार दो हजार यदि आपके पास log details है और उसमें हजार देरह हजार यदि timing है तो इसको एक बार भी कैसे मलब बहुत ही आसानी से convert कर सकते हैं IHT में आज की इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा तो आज की इस वीडियो को सुरू से अंतर देखें और यह आसान सा steps को अपनाएं इसके लिए सबसे पहले हम एक app का इस्तमाल करते हैं जैसे मैंने यहां पर Google Play पर कई सारा time zone converter app है मैंने यह वर्ल time converter नाम का एक app install किया हुआ है इस पर हम लोग सबसे पहले यह देखते हैं कि time difference किसी भी time zone का क्या है जैसे आम तोर पर Facebook का जो हम लोग details प्राप करते हैं Facebook से उसका time zone और इंडिया का जो Facebook चुकी America based company है तो वहां का time zone है वो UTC है और इंडिया का time zone जो है वो IHT है तो इन दोनों के बीच में कितना time का difference है यह जानने के लिए सबसे पहले हम लोग इस एप का इस्तिमाल करेंगे और जानेंगे कि दोनों में difference कितना है तो suppose यहां सबसे पहले हम लोग देखिए इस एप में है from में वो time zone को डालना है जिसको convert करना है तो हम लोगों को अभी UTC convert करना है तो हम लोग यहां select करेंगे यूटीसी यूटीसी आपको सबसे नीचे में यहां पर मिल जाएगा और यूटीसी में एक द्यान देना है कि कई बार दखिए यहां पर यूटीसी है इसको हम लोग select कर लेंगे और यहां time इसका कुछ हम लोग ले सकते हैं जैसे हम मान लिए तीन बजे हम लोग ले लिए अगर यूटीसी में तीन बज रहा है तो इंडिया में उसका time क्या होगा तो इंडिया के लिए हम लोग select करेंगे Indian time zone IHT और IHT इंडिया में कुलकाता को base माना गया है तो यहां पर Asia कुलकाता करके हम लोगों को select करना है time zone हम नीचे में है बहुत सारा time zone चुकी होता है तो इसमें हम लोगों को search कर लेना है कि हम लोगों का कौन सा दिकी Asia कुलकाता है यह हम लोगों को search कर लेना है convert का button है इस पर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे तो देखिए यह लिख रहा है आठ बज़ के 30 मिनट यानि UTC यदि तीन बज़े है तो इंडिया में वो timing जो है आठ बज़ के 30 मिनट हो जागा यानि साहरे 5 घंटा plus हो जाता है यूटीसी से तो हम लोग जब भी time zone convert करेंगे खास करके चुकि सबसे ज़्यादा log details हम लोग को facebook से आता है और वो यूटीसी में होता है तो वैसी स्थीति में हम लोग सारी 5 घंटा add करते हैं वो time में जो हम लोगों को facebook उपलब्द कराती है तो आगे के आगे हम लोग अभी एकसल सीट पर देखेंगे कि कैसे हम लोग बल्क में यदि हम लोगों को time मिलता है चुकि log details बहुत बड़ा होता है facebook का तो हम लोग कैसे उसको excel पर उसका time zone convert करेंगे वो आगे देखते हैं यहाँ पर मैंने एक sample data लिया है जिसमें UTC time zone को हम लोग convert करेंगे इसके लिए सबस to time convert करके हम लोगों को लिखना है वो column यहाँ बनाते है तो यहाँ IHT लिख दिये हम लोग और यहाँ पर अब हम लोग date को भी change कर देगे date में mention करेंगे DDMMYY ताकि यह confusion न रहे कि इस date का format क्या है कि अब कि और डेट जितना महत्पुर्ण time होता है उतना ही महत्पुर्ण date है इसलिए इस चीज़ का ख्याल हम लोगों को हमेशा रखना चाहिए उसके बाद हम लोगों ने अभी एप में जो देखा था कि सारे पांच घंटा आइड करना है तो यहाँ पे हम लोग सारे पां कि आईड किया जा सके हुआ क harmful सारी पांच घंटा हम लोगों को लिखना है एक बार में स elegant करके को सरक तरी सारे पांच घंटा आजाएगा उसके बाद हम लोगों को आयुषिटे वाले कॉलम में जाके is Cool का साइन देना है उसको बाद UTC वाले कॉलम से UTC वाले कॉलम में जाके सेलेक्ट करना है टाइम को और उसको बाद प्लस साइन देके साड़े पांच गांटा एड कर देना है इस तरह से हमारा IST आ गया उसको उपर से नीचे तक एक आरखीज देने पर सारा जितना भी UTC में टाइम था एक बार में कनवर्ट होकर IST में कनवर्ट हो गया है इस तरह से हम लोग बहुत बड़े डाटा को भी बहुत आसानी से यहां तो मात्र दस्पंदर डाटा है यदि एकाक हजार भी टाइम को एक बार में कनवर्ट करना हो त उसके बाद एक महत्पूर्ण चीज कि जब भी हम लोग टाइम कनवर्ट करते हैं तो कई बार और टाइम का चेंज करने के कारण डेट में भी चेंजिंग आया जाता है जैसे कई बार यदि 20 बजे 21 बजे 23 बजे इस तरह का यदि कोई टाइमिंग UTC में है तो उसमें सारे 5 गाने जब भी हम लोग ड करेंगे तो डेट चेंज कर जाएगा तो इस चीज कए हम लोगों को जरूरम को बिचेर घाल रखना है कि टाइम ज़न देख लें कि उसकेघ्टी चेंज नहीं कर रहा है इस तरह से हमलों टाइम जोन कनवर्ट कर सकते हैं और अपने डाटा को कि कभी भी जो इंडिया में हम लोग कोई डाटा किसी सर्विस प्रोवाइडर से मांगते हैं तो हम लोगों को आईश्टी में देती है इसलिए टाइम जुन करना वहां पर बहुत जरूरी है तो उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और यदि यह वीडि को सब्सक्राइब करें थैंक यू झाल झाल